मुंबई की चौल लोअर मिडिल क्लास और भीड़ भाड़ की तस्वीर पेश करते हैं। लेकिन इन्हीं चौल से भारत के बड़े बड़े बिजनेसमैन भी निकलते हैं। एक का नाम तो आप जानते ही होंगे, धीरू भाई अंबानी जी। और कोई नाम दिमाग में आ रहा है? नहीं, मैं बताता हूँ। हसमुख ठाकुरदास परेश जी। एचडीएफसी के फाउंडर। परेश जी सूरत से आए थे, उनकी फैमिली लोन देने का काम ही करती थी। पढ़ने के लिए परेश जी मुंबई आए, चौल में रहते पार्ट टाइम काम भी किया और साथ में इकोनॉमिक्स में डिग्री भी पूरी की। इनको मौका मिला लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ने का और वहां से बैंकिंग और फाइनेंस सीखने का। पढ़ाई पूरी करने के बाद इंडिया वापस आए, पहले कॉलेज में पढ़ाया, फिर एक ब्रोकिंग फर्म ज्वाइन की, फिर आईसीआईसीआई में एक डेप्यूटी मैनेजर के तौर पर काम करना शुरू किया। सोलह साल काम करने के बाद एक चेयरमैन के रूप में रिटायर भी हुए। परेश जी ने छियासठ साल की उम्र में इस मिडिल क्लास के सपने को पूरा करने के लिए 1977 में एचडीएफसी बैंक खोल डाला। अगले ही साल अपना पहला होम लोन दिया। इंडिया में होम लोन इतना फेमस हुआ कि उन्नीस सौ चौरासी तक हर साल एचडीएफसी ने 100 करोड़ रुपए के लोन अप्रूव किए। फिर उन्नीस सौ चौरानवे में परेश जी इस दुनिया को अलविदा तो कह गए, लेकिन अपने पीछे छोड़ गए एक विरासत, एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक।